हेलो दोस्तों हाई आप सब कैसे हैं उमीद करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे आज बेलन चैनल से गिर्जा सर्मा बोल रही हूँ हूँ आज मैं प्याज की सब्जी बनाने जारी हूँ आप लोग को टेस्टी और यम्मी लगेगा एक बार देखिए इसकी कलर पहले हमने द करके अच्छे से फ्राय किया देखिए इस तरह कितने यम्मी कितने लाजवाब कलर आया है आप लोग को अच्छे लगेंगे और इसके बार हमने मसाला को ग्राइंड किया है मसाला में एक चमच जीरा एक चमच धनिया और दस पंदर लासुन की कलिया दो हरी मिर्च एक अब इसमें मैं फोरन के लिए जीरा एक चमच और हाफ चमच राई डालूंगी देखिए जीरा डालूंगी जीरा चटकने लगी अब इसमें हाफ चमच राई डालूंगी अब इसके बाद हम इसमें डालेंगे अब देखिए हम मसाला डाल रहे हैं मसाला को तब तस भूनेंगे जब तस पेलना चुरह एक देखिए मसाले में कितने मसाले में सलाई को रहा है देखिए कितने सुनहरे कलर लग रहे हैं अब इसके बाद इसमें दो गलास हम पानी डालेंगे ग्रेवी के लिए देखिए कितने तेल छोड़ रहे हैं, मतलब मसाला पूरी तरफ भुन जया है, अब इसमें हम पानी एड़ करेंगे, दो गलस, गलस पानी डाले हैं, और गलस और पानी एड़ कर रहे हैं, इसको उबाल आने देंगे, तो हम इस फ्राइ किये हुए प्यास की भजिया को हम इसम हम स्वादा नुसार डालेंगे, देखिए अब जैसा खाते हैं, उस हिसाब से आप डालिएगा, देखिए अब हलके हलके उबाल आने लगेंगे, बस दो मिनित में पूरी तेजी से उबाल आने लगें, आप इसमें हम फ्राइ की हुए प्यास की भजिया को डालेंगे, तरह आप साइड से डालिएगा, देखिए अभी देखने में भी कितनी एम्मी कलर आ रहे हैं, अब मैं इसको पांस मिनिट तक और इसको बाल आने देखिए, इसको कितनी एम्मी कलर आएंगे, देखके ही मुह में पानी आ जाएगा की खाले, देखिए प्याच की पोकोरे के सब्जी कितनी एम्मी दिख रही है, हमने इसे गार्निश किया, धनिया बद्दा और ग्रीन हरी मिर्च के साथ, अब देखिए इसको हम आपको दिखा रहे है कितना स्मूथ, कितना सौर्फ्ट दी कटेगा और कितना टेस्टी लगेगा देखिए, कितना इजी ली कट जा रहा है, देखिए, और कितना डेलिसिस कलर आए, देखके ही मुह में पानी आ रहा है, आपको अच्छे लगे तो प्लीज में चैनल को, में चैनल को लाइक, सब् and share कीजेगा Thank you Love you